अच्छा नहीं। Hi Guys, तो मेरे को बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि कौन सा laptop लेना है, कैसे laptop लेना है, तो इस वीडियो में सारे के सारे डाउट क्लियर कर दूंगा। ये नहीं कि कौन सा laptop लेना है, बट ये कि laptop कैसे लेते हैं, ठीक है, क्या चीज देखनी है आपको laptop में, मैं इस वीडियो में एड्रेस करने वाला हूं। अगर आप laptop ढूंढ रहे हो स्पेसिफिकली तो मेरी दूसरी वीडियो पे जाओ, उसमें डिटेल में बताया कि कौन सा laptop क्यों अच्छा है। बट किसी प्राइस रेंज में किसी काम के लिए अगर आप laptop ढूंढ रहे हो तो क्यों वो laptop लेना है, उस laptop में ऐसा क्या देखना है, ठीक है। एंड गाइस, इस वीडियो में सबसे जरूरी चीज है laptop में कौन सी चीज आपको बिल्कुल भी नहीं खरीदनी है, भूलना नहीं। वीडियो को एंड तक देखो क्योंकि इसमें मैंने बताया है आपको कि कौन सी चीज आपको बिल्कुल भी नहीं खरीदनी है, ठीक है। तो गाइस एक बात बताओ, मार्केट में लेने जा रहे हो laptop, राइट, बट पता नहीं कि क्यों लेना है, तो कभी भी आपको laptop अच्छा नहीं मिलेगा। फर्स्ट डिफाइन करो कि आपको laptop लेना क्यों है, ठीक है। गेम्स खेलने हैं, ऑफिस का काम करना है, एसएपी चलाना है, टैली करना है, बच्चों के लिए लेना है, उनकी ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, हाउसवाइफ के लिए लेना है, या फिर मतलब कुछ भी, तुम्हें करना क्या है laptop के साथ। जब तक वो डिफाइन नहीं करोगे ना तब तक laptop कभी अच्छे से ले ही नहीं पाओगे, क्योंकि आपको पता ही नहीं नीड क्या है। laptop एक इतनी बड़ी कैटेगरी है जिसमें आपको एक्चुअली पता होना चाहिए यार कि, कि क्यों ले रहा हूं मैं, क्योंकि हर कैटेगरी के लोगों के लिए laptop कुछ सोच के दिमाग में बनाया गया है। ऐसा नहीं है रैंडमली बस processor डाला और हेंस बना दिया, नहीं, हर कैटेगरी के यूजर के लिए laptop में कुछ स्पेशल फीचर्स डाले जाते हैं, तो आपको ये जानना जरूरी है, ठीक है। तो बात करते हैं बिगनर्स कैटेगरी की, या फिर जिसको मैं बोलता हूं लाइट वेट या फिर लाइट यूज। तो ये है आपके उन लोगों के लिए जो, जो कि आपके वेब ब्राउजिंग करने वाले हैं, फोटो एडिटिंग करने वाले हैं, मूवीज देखना है, ऑफिस का काम करना है, कोडिंग करनी है सी प्लस प्लस या फिर जावा, या फिर आपको वेब डेवलपमेंट करनी है, तो लाइट यूज आपके लिए है। और अगर आप थोड़े से मीडियम टू हैवी यूज में आ रहे हो तो आपके लिए है video editing, gaming, three D rendering, animation, Android development, ये सब चीजें आपके लिए है। अब नोट करने वाली बात यह है कि मैंने सी, सी प्लस प्लस लाइट में बताया, बट एंड्रॉयड मैंने हैवी में बताया। उसका रीजन भी वही है कि एंड्रॉयड ज्यादा मेमोरी लेता है, ज्यादा हैवी टास्क है, वाइल सी, सी प्लस प्लस बहुत इजीली सस्ते laptop में भी काम हो जाता है, ठीक है। और तीसरा सेक्शन है हमारा नो कॉम्प्रोमाइज, यानी कि हैवी से मीडियम में आप सारे काम कर पाओगे, बट अगर आप उन लोगों में से जिन्हें बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज नहीं चाहिए, जिन्हें अपना इम्यूलेटर भी आपके laptop पर ही चलाना है और मोबाइल यूज नहीं करना, तो उसके लिए मैं रेकमेंड करूंगा आप नो कॉम्प्रोमाइज पे जाओ एंड उसमें मैं उसी हिसाब से स्पेक्स बताऊंगा। बाकी ऐसा कोई भी काम नहीं है जो आप मीडियम टू हैवी सॉफ्टवेयर पे नहीं कर पाओगे, सारे काम उस पर होते हैं। तो बात करते हैं सबसे पहली चीज एंड laptop खोलते ही जो सबसे पहले आपको देखना चाहिए वो है processor, कौन सा processor मिल रहा है उसमें, ठीक है।
तो लाइट यूज की बात की जाए तो मैं उसमें रिकमेंड करूंगा i3 eleven जेन और राइजन 3। मीडियम और हैवी की बात की जाए तो उसमें i5 eleven gen, Ryzen 5 fourth या फिफ्थ जनरेशन। और अगर नो कॉम्प्रोमाइज की बात करूं तो i7 eleven जेन या ryzen 7 या फिर उससे ऊपर ryzen 9 भी आता है आपका, आप अपने हिसाब से ले सकते हो। बट नोट करने वाली बात इसमें यह है कि मैं Intel 10 जनरेशन बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता हूं, ठीक है। तो 10 जनरेशन तो आपको लेना ही नहीं है। अगला पॉइंट, स्टोरेज डिवाइस। गाइस बहुत ही सिंपल है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड कुछ भी नहीं है इसमें। सबसे इजी I guess यही पॉइंट है, आपको SSD लेनी है एंड अगर हो सकता है तो NVMe SSD लेना, ओके। अब अगर आपको नहीं पता कि SSD क्या होती है, NVMe SSD क्या होती है, तो उसके लिए मैं वीडियो बना चुका हूं, ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, उसको जाके चेक करें। एंड SSD डालने से ना आपकी laptop की स्पीड ऑलमोस्ट 5 टाइम्स हो जाएगी। अगर आपने NVMe SSD डाली है तो HDD से आपकी स्पीड ऑलमोस्ट 8 टाइम्स हो जाएगी, तो इट्स वर्थ द अपग्रेड. बात की जाए रैम की तो लाइट यूज में चार जीबी रैम बहुत है and medium to heavy use में आपकी एट जीबी बहुत है। बट अगर आप कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहते हो बिल्कुल भी परफॉर्मेंस पे, तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया सोलह जीबी से बत्तीस जाओ, चौसठ जाओ, it's your call then. And अगला पॉइंट है graphic card, यानी कि डेडिकेटेड जीपीयू। मैं आपको बता देता हूं पहले ही कि बहुत सारे प्रोसेसर्स में इनबिल्ट जीपीयू आता है, ठीक है। तो अगर आप अपने laptop के लिए एक डेडिकेटेड जीपीयू देखना चाह रहे हो तो क्यों चाहिए आपको वो? क्या आपको वेब डेवलपमेंट में जीपीयू चाहिए? नहीं। तभी मैं बोल रहा हूं लाइट यूज में जीपीयू की नीड नहीं है, आपके laptop में इनबिल्ट जीपीयू आता है, उतना बेसिक काम करवा देगा, सारे के सारे फोर एडिटिंग करवा देगा, बेसिक लो लेवल की गेमिंग करवा देगा, कोडिंग हो जाएगी, डेवलपमेंट हो जाएगी। बट जहां बात आती है गेमिंग की, थ्री डी रेंडरिंग की, ठीक है, एंड्रॉइड डेवलपमेंट को काउंट नहीं कर रहा मैं इसे मीडियम में, बट मोस्टली उन टास्क में 1650 या फिर 1650 Ti is an ideal choice. And अगर हम नो कॉम्प्रोमाइज की बात करें तो 1660 Ti, 2070, आपका जितना बजट बढ़े उतना बढ़ाओ, उतना आपको मजा आएगा, इसमें तो कोई है ही नहीं पॉइंट। अगला पॉइंट है वेट। गाइस अगर आप लो यूज के लिए ले रहे हो तो आपको जो सबसे सस्ता मिल जाए ले लो उसको, उसमें वेट में कुछ नहीं होता है, ठीक है। बहुत ऐसा कोई डेडिकेटेड वेट सोच के नहीं बनाते, उन लोगों को बस ज्यादा अच्छे processor डालने होते हैं एक laptop में, ताकि laptop सस्ता लगे और अपीलिंग लगे। क्योंकि जब हम लो यूज की बात करते हैं तो लोग ना उसमें बहुत ज्यादा बजट कॉन्शियस हो जाते हैं, तो इसीलिए कंपनी ज्यादातर वेट कुछ भी हो बस अच्छे processor और स्पेक्स पे फोकस करती है, ठीक है। वाइल अगर मैं मीडियम और हैवी यूज की बात करूं तो आपके गेमिंग laptop बिल्कुल भी हल्के नहीं होते हैं एंड होना भी नहीं चाहिए क्योंकि वो बहुत ज्यादा हैवी टास्क के लिए बने हैं। और इसी में आपकी एक और रेंज आती है, इसको हम बोलते हैं अल्ट्रा बुक। अल्ट्रा बुक भी सेम processor के साथ आता है बट वो थोड़ा लाइट वेट होते हैं, ठीक है, तो आप उनको ले सकते हैं। बस उसमें एक इशू होता है, उसमें आपको डेडिकेटेड जीपीयू नहीं मिलता। But when it comes to मॉडरेट टास्क तो वो काम दोनों अच्छे से करते हैं। एंड नो कॉम्प्रोमाइज में तो मैंने आपको बताया ही है, it all depends upon your budget. अगर आप दो लाख का laptop लोगे तो उसमें आपको बिल्कुल हाई एंड स्पेक्स मिलेंगे एंड वेट उसका बिल्कुल मिनिमल होगा, ठीक है। अगला पॉइंट है डिस्प्ले। तो गाइस डिस्प्ले में बहुत ही स्टैंडर्ड रूल है, 15.6 इंच का डिस्प्ले स्टैंडर्ड आता है मार्केट में। अगर आप 12 से 14 इंच का ले रहे हो तो थोड़े पोर्टेबल लैपटॉप्स होते हैं वो, उसमें आपको साइड में ना नमपैड नहीं मिलेगा, बस यही उसमें फ्लॉ होता है। फ्लॉ भी क्या, स्पेस बचानी है तो नमपैड हटाना पड़ता है। एंड मैं बोलूंगा कि आप आईपीएस पैनल लो, उसमें आपको थोड़ा व्यू ऑफ एंगल थोड़ा अच्छा मिलता है, बाकी उसमें कोई भी इशू नहीं है। और ऐसे कुछ पॉइंट जो मैं डाल नहीं पाया वो है वाईफाई सिक्स मार्केट में आ चुका है, तो वाईफाई सिक्स मिल रहा है तो ध्यान रखना इस पॉइंट पर। एंड एक और चीज, टाइप सी को प्रेफर करना टाइप ए से ज्यादा, क्योंकि टाइप सी थोड़ा ज्यादा बेटर फास्ट है, आपको थोड़ा एंगल देखना नहीं पड़ता, ऊपर से जा रहा है नीचे से जा रहा है। ओवरऑल लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, गो फॉर it. And अगला पॉइंट और सबसे जरूरी पॉइंट है थिंग्स टू अवॉइड, ध्यान रखना ये पॉइंट, ठीक है। तो पहला पॉइंट है हमारा डीवीडी राइटर। गाइस अगर आप में से कोई डीवीडी राइटर ढूंढ रहा है तो इग्नोर कर दो, laptop मोटा हो जाता है। डीवीडी राइटर का काम भी नहीं है, किसी के पास सीडी नहीं होती है, सब पेन ड्राइव यूज करते हैं आजकल के जमाने में। अगर आपको कोई डीवीडी राइटर वाला laptop दे रहा है तो मत लो, सेकंड हैंड में डीवीडी राइटर मिल रहा है तो भी मत लो, ठीक है। अगला पॉइंट एंड I guess सबसे ज्यादा कंट्रोवर्शियल पॉइंट है आपका टच स्क्रीन। बहुत लोग होते हैं जिनको टच स्क्रीन चाहिए, उनको मैं आज ये मिथ बस्ट कर देता हूँ, टच स्क्रीन का कोई भी फायदा नहीं है laptop में, ठीक है। आपको लगता होगा बहुत सारा मजा आएगा टच में कुछ कुछ करके, कुछ नहीं है, हैसल होती है, ठीक है। आप काम कर रहे हो, गलती से स्क्रीन पे हाथ चला गया, आप काम कर रहे हो, आपका दोस्त आया स्क्रीन पे पॉइंट आउट करके कुछ दिखा रहा है, पूरा डिस्प्ले बिगड़ जाता है, ठीक है। मेरे पास खुद टच स्क्रीन रहा है पांच साल से, मैंने बिल्कुल भी टच यूज नहीं करा है। एंड सबसे बड़ा फ्लॉ टच में पता है क्या है, अगर गलती से आपकी स्क्रीन खराब हो गई तो पूरा का पूरा पैनल बदलता है, जिसकी वजह से कॉस्ट आपकी पाँच से छह हजार आएगी। और अगर यही आपका केवल नॉर्मल डिस्प्ले होता तो I guess एक से दो से तीन हजार में आपका सारा काम हो जाता। है नहीं हैसल काफी बड़ी, तभी बोल रहा हूँ गाइस बिल्कुल भी टच मत लेना अनलेस आप ग्राफिक डिजाइनर हो, स्टाइलस से काम करते हो, ठीक है, तब तक आपके लिए टच स्क्रीन नहीं बना हुआ है। अगला पॉइंट 360 डिग्री हिंज। देखा होगा आपने एच पी 360 आते हैं, काफी सारे laptop में 360 डिग्री आते हैं, but let me assure you कोई भी काम नहीं होता उनका, आप कंप्लीटली इग्नोर कर सकते हो 360 को। बहुत रेयर केस में आपके काम आएगा, उससे अच्छा नॉर्मल laptop लो यार, अच्छे से चलता है। एंड बैटरी लाइफ पे ज्यादा फोकस मत करो, बैटरी लाइफ processor की नीड के हिसाब से बनी होती है। ऐसा कोई laptop नहीं जिसमें बहुत गंदी बैटरी लाइफ होती है दो घंटे की, ऐसा कोई, ऐसे बहुत ही कम laptop होते हैं जिनमें छह से ऊपर बैटरी लाइफ होती है। ज्यादातर वो अल्ट्रा बुक या फिर क्रोम बुक होते हैं। चार से पांच घंटे आपको हर laptop देगा। Rest all depends upon your need, आप क्या कर रहे हो, पूरे टाइम वाईफाई ऑन है क्या, ब्राइटनेस कितनी ज्यादा है, कौन सा काम कर रहे हो एक्चुअली, ठीक है, चार्जिंग कैसे यूज कर रहे हो, क्या गेम्स खेल रहे हो बैटरी पे, इन सब पैरामीटर्स पर ना आपकी बैटरी लाइफ डिपेंड करती है। तो अगर आप अपने laptop को अच्छे से यूज करोगे ना, बैटरी लाइफ आपकी बहुत अच्छी रहेगी ना, आपकी बैटरी बहुत लंबे टाइम तक चलेगी भी। और एक और पॉइंट, बहुत सारे लोग होते हैं जो टू इन वन पीसी ढूंढ रहे हैं। Guys two in one PC कुछ नहीं है, मार्केट गिमिक है, कुछ नहीं मिलता उसमें, processor ढंग का नहीं मिलता, आपको मजा कुछ नहीं आता, मतलब पर्सनल ओपिनियन है, मत लो यार, क्यों पैसे बर्बाद करने हैं। ढंग का laptop ले लो, कमेंट में मुझसे पूछ लो कि मुझे ऐसा laptop चाहिए, मैं बता दूंगा, बट इन पॉइंट्स को ध्यान रखो और बिल्कुल भी ऐसा कोई भी laptop मत लेना, ठीक है। तो एंड करते हैं इसी के साथ हमारी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक करें और बिना लाइक करें ना जाएं। मेहनत लगती है बनाने में, आप लाइक बटन दबाओगे तो हमको भी अच्छा लगेगा, आपको भी अच्छा लगेगा। तो एंड करते हैं इसी के साथ हमारी आज की वीडियो और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।